अस्सलाम वालेकुम। Day 12 में welcome. हम आज कुछ रिमाइंडर, कुछ ज़िक्र, कुछ तज़किरा करेंगे आयत 23 और 26 के दरमियान, इसको समझने की कोशिश करेंगे। लास्ट टाइम हमने थोड़ी सी बात की थी कि अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम अल्लाह ता, अल्लाह ताला और अपना जो जो रिलेशनशिप है उसको अंडरस्टैंड करें, उसको समझना बड़ा ज़रूरी है। जब तक वो चीज़ समझ नहीं आएगी ना, इंसान हमेशा क्वेश्चन करेगा कि ये मेरे साथ क्यों हो रहा है, ये ऐसा क्यों है। इंसान की एक्सपेक्टेशन बड़ी डिफरेंट किस्म की हो जाती है। और फिर हमने जो थोड़ा सा जिक्र किया था कि जिस कंज्यूमर कंज्यूमर माइंडसेट के साथ हम इस दुनिया के अंदर रह रहे हैं, तो हम हर चीज़ को एक कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना शुरू कर देते हैं और हम चाहते हैं कि वो चीज़ हमें सर्व करे और हम उसे क्रिटिक करें और और उसको रेट करें और उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करें। तो अगर ये माइंडसेट है तो फिर Quran के दरवाज़े इंसान के लिए कभी नहीं खुलेंगे। और इसी बात को अल्लाह ताला आयत नंबर तेईस में यहाँ से स्टार्ट करेंगे। अगर आपको याद हो तो हमने बात शुरू की थी ज़ालिकल किताबु ला रैबा फ़ी, रैब का वर्ड हमने यूज़ किया था कि शक नहीं। अब यहाँ पे अल्लाह ताला यही बात, अब ये पूरा आर्ग्यूमेंट जो बिल्ड हुआ इसको यहाँ इस तरह क्लोज दे रहे हैं कि अगर तुम अगर तुम में शक है इस पर जो कि हमने अपने बंदे पे उतारा, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतारा, अगर तुम्हें इसमें इसके बारे में रैब है, तुम्हें कोई चीज़ बेचैन करती है, तुम्हें लगता है कि ये चीज़ सही नहीं है, तो फिर इस इसके जैसी एक ही सूरत बना के ले आओ। इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम अपने क्लेम में सच्चे हो। तो अब उसके पूरा उसके पीछे जो पूरा आर्ग्यूमेंट हमने देखा कि जो अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि Quran में ऐसा कोई कोई फ्लॉ नहीं है, कोई ऐसी मसला वहाँ शुरू हो जाता है जब इंसान के का अपना बैगेज हो, अपना एजेंडा हो। और that's the word agenda. मैं चाहता हूँ आप इसको अपने जहन में रखें, क्योंकि ये ये जो पैसेज है 23 से 26, ये आयतें अल्लाह ताला क्लोज करें, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इसी Quran से लोग गुमराह भी होंगे। क्योंकि आप ये एग्जाम्पल खुद पढ़िएगा, क्योंकि हम यहाँ सिर्फ एक दस मिनट का एक रिमाइंडर कर रहे होते हैं, तो मेरी ख्वाहिश तो है कि मैं ज़रूर हर आयत पर बात करूँ, लेकिन ये पॉसिबल नहीं होगा, वरना फिर हम काफ़ी सारी चीज़ें जो मैं चाहता हूँ कि कवर हो वो ना नहीं हो पाएंगी। तो आई ये आप खुद पढ़ें और इस ये एंड में जो आर्ग्यूमेंट आप देखेंगे अल्लाह ताला जो क्लोज कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि लोग Quran से गुमराह भी होंगे। हम हमने बात शुरू की थी भी रमज़ान वो महीना जिसमें Quran उतरा, Quran लोगों के लिए हिदायत है, लेकिन फिर हमने क्वालिफाई कर दिया कि नहीं, Quran सिर्फ हिदायत देगा किसको, मुत्तकियों को देगा। अब अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि अच्छा Quran से तो लोग गुमराह भी होंगे। कौन लोग होंगे जो Quran से Quran से गुमराह होंगे? मतलब Quran तो मुझे लग रहा था हिदायत के लिए आया, लेकिन अल्लाह ताला कह रहे हैं कि नहीं, इससे गुमराह भी होंगे। कौन लोग होंगे गुमराह? इस आयत में अल्लाह ताला कह रहे हैं युदिल्लु युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा व मा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, कि अल्लाह ताला इसी Quran से लोगों को गुमराह भी करेगा, इसी से बहुत सौ को हिदायत भी देगा, और नहीं करता, बिल्कुल भी नहीं करता अल्लाह ताला किसी को भी गुमराह इस Quran से, इल्लल फासिकीन, सिवाय वो जिनके अंदर फिस्क है। अभी हम फिस्क को भी थोड़ा समझते हैं। सिंपल वर्ड्स में बात करूं तो Quran से जुड़ें, Quran से सीखने के लिए, अपना एजेंडा नहीं लाएं। सही है, Quran अल्लाह का कलाम है, Quran से कुछ लें, कुछ सीखें, Quran को कुछ दें नहीं अपनी तरफ से। एट टाइम्स क्या होता है कि हमारे अंदर जो चीज़ें चल रही होती है, हमारा माइंडसेट किस जिस किस्म का होता है, हमारे जो एजेंडा में चीज़ें होती हैं, जो हमारी प्रायोरिटीज़ होती हैं, हम उसको ढूंढ रहे होते हैं Quran के अंदर। तो हम एक प्री कंसीव्ड नोशन के साथ जाते हैं Quran के अंदर कि यार मुझे ये ये चीज़ें चाहिए अपनी ज़िंदगी में, और somehow Quran has to conform to to this list of mine. Again वही कंज्यूमर वाला एटीट्यूड जो नहीं आगे कि भाई मेरी ये रिक्वायरमेंट है, मुझे बहुत गुस्सा आता है और मैं गुस्से में अपनी बीवी को पीटता हूँ भाई, तो अब मुझे ना Quran जस्टिफाई करवाना किसी तरह, तो मैं एक फतवा शॉपिंग पे जाता हूँ और मैं अपने हिसाब से चीज़ें पिक करता हूँ कि यार इस मुझे किस तरह जायज़ कर दें। मुझे गुस्सा आता है, मैं गुस्से में गालियाँ बकना शुरू कर देता हूँ, यार ये जायज़ कर दें कि गुस्सा जो है ना कंट्रोल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस दिल का अच्छा होना चाहिए बंदा। लोगों को मैंने बड़ी ज़िंदगी में ऐसे बहाने, ऐसे अच्छे जिसको शुगर कोटिंग वर्ड्स के साथ के यार अगर आप गुस्से, आपके अंदर इतना शदीद गुस्सा है, आप गालियां देते हैं, आप लोगों के दिल दुखाते हैं, तो फिर आप दिल के कैसे अच्छे हो सकते हैं? It's not making sense to me. सब कुछ पूरा, सब चीज़ें तोड़ के आप कह रहे हैं कि मैं दिल का अच्छा हूँ, तो मतलब it's just like stop fooling yourself. मतलब Quran में जो जो आपको आईना दिखाया जाता है अच्छे अखलाक का, उसको देखने की कोशिश करें, अपने गैप्स आइडेंटिफाई करें और एक्सेप्ट करें और चीज़ों को इम्प्लीमेंट करें अपनी ज़िंदगी के अंदर। तो फ़िस्क की बात की, फ़िस्क जो है ना Quran के माशाल्लाह जो जो वोकेबलरी है वो ऐसी खूबसूरत है कि उस अल्लाह ताला ने जो वर्ड यूज़ किया ना फ़िस्क का, उसके अंदर एक इमेज है, एक इमेजरी है। और उसको अगर मैं सिंपल सादा वर्ड्स में एक्सप्लेन करूँ ना आपको, तो अगर कोई फल सड़ जाए और सड़ के उसके अंदर का मादा बाहर आने लगे, फॉर एग्जांपल केला सड़ जाए अगर, और इतना सड़ जाए कि उसके अंदर का जो पूरा फल है वो उसके बीज में से, उसके उसके कवरिंग में से बाहर ऊज आउट होना शुरू हो जाए और उसकी स्मेल आने लगे, तो वो कहते हैं उसको कि वो फल फासिक हो गया है। सही है? तो ये इमेज है इस इस पूरे उसकी। एक दफ़ा बचपन में ऐसा हुआ था कि मैं, मेरी वालदा मुझे स्कूल के लंच में एक केला दे देती थी, उनका उनकी ख्वाहिश थी कि मैं केला खाया करूं, लेकिन मैं क्योंकि ज़ाहिर बात है फलों में इतना इंटरेस्टेड होता नहीं था, तो वो अक्सर फल जो था वो बैग के अंदर ही रह जाता था, और वो जब सड़ता था तो इतनी बू उठती थी उसके अंदर से कि you can not even imagine. और आपको लगता था कि मैं बैग फाड़ के फेंक दूं कहीं, बैग को मैं तेज़ाब या क्लोरॉक्स से भी धो लूँ तो ये शायद साफ़ ना हो, मतलब इतनी, हालांकि फल था लेकिन सड़ गया।
तो जब जो थॉट्स होती हैं, जो ख्यालात होते हैं, अगर वो अंदर सड़ने शुरू हो जाए और उनकी सफाई ना हो, तो वो इस तरीके के साथ बाहर आते हैं। और जब वो बाहर आते हैं अपना एजेंडा लेके, केओस मचाने के लिए, फितने क्रिएट करने के लिए, अपनी इंडिविजुअल ज़िंदगियों में, अपने घरों में, अपनी दुकान में, अपने मकान में, अपने ख़ानदानों में, अपनी सोसाइटी में, अपने ऑफिस में, तो फिर बहुत बू फैलती है। लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते वो चीज़ और सबको लगता है कि क्या है, मतलब इट्स डिस्कस्टिंग, ये हम कहने लग जाते हैं। तो अगर इस माइंडसेट के साथ कोई बंदा कुरान अप्रोच करेगा ना, तो अल्लाह ताला कह अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इस कुरान से वो गुमराह होकर उठेगा, उसके लिए कोई हिदायत नहीं मिलेगी उसको, क्योंकि he is coming with a preconceived notion. उसका ये एजेंडा है कि मुझे ये चीज़ सेटिस्फाई करनी है किसी भी तरह, मतलब मुझे एक फतवा शॉपिंग करनी है, मेरी ये लिस्ट है, और somehow Quran has to adjust और customize itself to my requirements, तो फिर गुमराही के फैसले हैं। तो इस इस चीज़ को समझना बड़ा ज़रूरी है। अपनी ज़िंदगी में गौर करें कि कहीं हम कुरान को इस तरह तो नहीं अप्रोच करते कि as a consumer mindset शौहर अप्रोच करे मेरे क्या राइट्स हैं, बीवी अप्रोच करे मेरे क्या राइट्स हैं, माँ अप्रोच करे मेरे क्या राइट्स हैं। हर कोई अपने राइट्स लेके पहुंच गया, कोई ये नहीं दिख रहा कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, राइट। हर कोई देख रहा है कि how the Deen should serve me. मैं बूढ़ा हो गया तो मेरे बच्चों को मेरे साथ कैसा बिहेव करना चाहिए, लेकिन मैंने कभी देखा नहीं कि मैंने अपने बच्चों के साथ बिहेव कैसा किया, मैंने उनको क्या तरबियत दी। मैं अब एक बूढ़ी हो गई हूँ, मैं एक औरत हूँ, मैं अब चाहती हूँ कि मेरे बच्चे मेरा ख्याल रखें, अच्छे अखलाक के साथ मेरे साथ सही रहें, लेकिन क्या मैंने जवानी में ये सब चीज़ें उनके अंदर डाली थी? मैंने तो उन्हें डर्टी पॉलिटिक्स सिखाई थी ख़ानदान के लिए, मैंने तो उन्हें चीज़ें मैनिपुलेट करना सिखाई थी, और अब अचानक मुझे अपने राइट्स याद आ गए। तभी आप देखें अक्सर लोग जो हैं वो कंप्लेन करते हुए नज़र आते हैं कि यार चीज़ें वैसी हो नहीं रही जैसे हम चाहते हैं। तो एट टाइम उसका रीज़न यही होता है कि यार आपने हमने पास्ट में क्या किया है, सही पास्ट में गलती होगी, आप सही हो जाएं, अल्लाह से तौबा करें, अब आप सही तरीक़ों से चीज़ों को फिक्स करें, माफ़ी मांग लें, बजाय कि उस बड़े दिन वहाँ उस बड़े मजमे में हशर के मैदान में शर्मिंदा हो। आज शर्मिंदा हो जाए कुछ लोगों के सामने, माफ़ी मांग के आगे बढ़ें यार। तो इस कुरान से गाइडेंस के फैसले होते हैं। मैं तो एक एग्जांपल मैं आपके सामने रखता हूँ यार एक बंदे की, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चाहता हूँ एक, एक चीज़ आप कंसिडर करें। एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो सबके जहन में था जब मैंने अपने दीन का सफ़र एक्सप्लोर करना शुरू किया, कि ये एक सवाल होता है कि यार इतने सारे लोग हैं, इतने फ़िरके, इतना दीन डिवाइड हो चुका है, कौन सही है आखिर?
सिर्फ एक चीज़ याद रखें ज़िंदगी में, अगर आप सच्चे हैं ना, अगर आपको सच बात चाहिए तो आप अपना हाथ खड़ा करें और अल्लाह को बताएं कि या अल्लाह मुझे नहीं समझ आता ये ये बाहर क्या गोलमाल चल रहा है, मुझे जो सही है ना, जो जो आप जिसको आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, मुझे आप उस तक पहुंचा दें बस। मैं अपने आप को बदलने के लिए तैयार हूँ, जैसा आप चाहते हैं। मेरे पास कोई एजेंडा नहीं है, मैं किसी स्कूल ऑफ थॉट को जस्टिफाई नहीं करूंगा, मैं किसी को नहीं कहूँगा क्योंकि मेरे पेरेंट्स इस बैकग्राउंड से हैं तो क्या यही चीज़ सही है, या मेरे फ़लाँ ख़ानदान वाले इस बैकग्राउंड से हैं, या मेरे फ़लाँ दोस्त इस बैकग्राउंड से हैं तो यही चीज़ सही होगी। बस जो सही है ना, मैं तैयार हूँ अपने आप को चेंज करने के लिए। जो हक है मुझे मुझ पर वो वाज़े कर दें और फिर मेरी मदद फरमाएं कि उस हक पे मैं अमल भी कर सकूँ। अगर आपकी दिल में ये बस ये खालिस नीयत है ना, तो इस Quran से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको फ़ायदा ही फ़ायदा देंगे, हिदायत ही हिदायत मिलेगी। और हर दिन आपके सामने आपको लगेगा कि यार अल्लाह सुब्हानहू व तआला is making the clarity for me. आप वो चीज़ें देखना देख सकेंगे जो पहले देख ही नहीं पा रहे थे, जस्ट because कि आप सच्चे थे। हज़रत सलमान फ़ारसी, अगर आप उनकी जर्नी पढ़ें, वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए, वो जर्नी पढ़ें, मतलब it's it was amazing. उनको था कि बस मुझे सही चीज़ चाहिए। तो अगर मैं और आप भी नियत करें इस रमज़ान में, इस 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 रमज़ान में ख़ुसूसन ये दुआ करें अल्लाह से कि अल्लाह ताला हमें सही दीन तक पहुंचा दे, सही सही बात तक हमारी रहनुमाई फरमा दे, वो हमारे दिलों में बिठा दे। अगर सच्चे दिल से एक्सप्लोर करेंगे ना, तो मैं आपको एक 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 एग्जांपल रखता हूँ। एक साहब है उनका, आपको आप उसको यूट्यूब पर चेक कीजिएगा, उनका नाम है रेमंड फेरिन के नाम से यूट्यूब पे आप वो चेक करेंगे। वो एक अमेरिकन, उनको शौक हो गया कि मैं अरबिक पढ़ूंगा। ऐसा नहीं कि उनको इस्लाम की तरफ से कोई क्यूरियोसिटी थी, सिर्फ ये कि मैं अरबिक शायरी जा, दौरे जाहिलियत की पोइट्री जो बड़ी मुश्किल, बड़ी सकील अरबिक में होती है, वो उन्होंने पढ़नी शुरू की और उस पर उन्होंने पीएचडी थीसिस लिखा कि इसमें एक ख़ास तरह का नज़म है, एक, एक पैटर्न है। और जब उन्होंने वो अपना थीसिस कर लिया तो उसके बाद उनको लोगों ने कहा कि तुम बड़ा हुआ, तुम अरबी अरबी करते हो, तुम Quran को भी क्रिटिक करो, Quran में ऐसी चीज़ें हैं। तो उन, उस बंदे ने Quran पढ़ना शुरू किया और मुखलिसाना तौर पे कि उनको भी यही बताया गया था ओरिएंटलिस्ट की तरफ से कि Quran में कोई नज़म नहीं है, सब बेरब्त बातें हो रही है, रैंडम बातें हो रही हैं, मतलब इधर की बात उधर, उधर की बात इधर, कोई बात है ही नहीं। तो उन्होंने ये पढ़ना शुरू किया और पढ़ने के थोड़े दिन के बाद ही उन्होंने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। कोई एक मुसलमान उनके पास नहीं आया उन तक दीन का पैगाम लेकर, कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। वो एक अपनी स्टडी के अंदर बंदा पढ़ते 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 थीसिस लिखते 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 He became a Muslim. उसने कहा, उसने Surah Al Baqrah पे एक आर्टिकल लिखा हुआ है, उनके एक रिसर्च पेपर है, वो आपको ऑनलाइन मिल भी जाएगा, जाएगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं, जिनको मतलब ज़्यादा पढ़ने का शौक है। तो उन्होंने बेसिकली ये प्रूव किया Surah Al Baqrah के अंदर ही कि कैसा नज़म है कि मतलब अल्लाह ताला एक बात, एक आर्ग्यूमेंट बिल्ड करते हैं, एक इंट्रोडक्शन देते हैं, फिर वो बात एक्सप्लेन करते हैं, और ये सूरत किस तरह मूव कर रही है। ये इतनी बड़ी सूरत है कि अगर एज अ कैजुअल रीडर तो हम फोकस लूज कर देंगे, यहाँ पर ये बात हो रही है, यहाँ पर ये बात हो रही है, फिर यहाँ पर ये बात हो रही है। लेकिन अगर आप उसको एक बर्ड्स आई व्यू लेके देखेंगे तो आपको लगेगा वो सुभान अल्लाह, इसमें तो कितना कोहेरेंस है यार, क्या स्ट्रक्चर है। और इस पे काम ब-, बड़े अरसे से हो रहा है, लोग कर रहे हैं, और वो इसलिए सिर्फ इसलिए कर रहे हैं ताकि हम अल्लाह ताला की बात को समझ सकें। और फिर वंस ये चीज़ आ जाएगी तो हम फिर उस, उस रास्ते पे निकल पड़ेंगे जो कि हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खै-, खैरकुम मन तअल्लम Quran व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो कि Quran सीखें और फिर आगे पढ़ाते जाएं। अल्लमहु मतलब they keep on imparting the knowledge, they keep on spreading the knowledge, वो लोगों को पढ़ाते जाएं, सिखाते जाएं, खुद भी सीखते जाएं, सीखते जाएं, खुद भी मरहले तय करते जाएं। तो मैं इस थॉट के साथ कि मैंने आपसे पहले भी, अ, वीडियो में, ख्याल में डे वन या डे टू में कहा था कि यार Surah Al Baqrah जो है एटी परसेंट Quran के अल्फाज सारे ही हैं और ये बड़े आसान हैं। Forty eight pages out of six hundred pages, बहुत आसान डील है। Do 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 give yourself a chance. After Ramadan कोशिश करें आप अरबिक सीखें, ये एक चीज़ मास्टर कर लें, Surah Al Baqrah मास्टर कर लेंगे, इंशाल्लाह बहुत सारा Quran अनलॉक होना शुरू हो जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा आप कोई आलिम बन जाएंगे, कोई फ़साहत और बलागत के माहिर बन जाएंगे, लेकिन एक बहुत खूबसूरत जर्नी स्टार्ट होगा और उसमें जो मज़ा है ना, इंशाल्लाह आप इंजॉय करेंगे। It can not be explained in words. तो इसको आज यहीं तक रखते हैं, इंशाल्लाह मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।